क्या आपका शरीर भी बहुत कमज़ोर है? आपका वजन कम होता जा रहा है, आपको मर्दाना कमजोरी है जिस कारण आपका वैवाहिक जीवन सुखदायक नहीं है, आप भी जल्दी थक जाते हो या कोई भारी काम करने पर जल्दी थक जाते हो, आपकी हड्डियां भी कमज़ोर हैं, आपको भूख बहुत कम लगती है, क्या आपका सांस भी फूल जाता है, आप भी जल्दी बीमार पड़ जाते हो? तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी स्पेशल होने वाला है। आप सभी को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें। तो अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। दोस्तों अगर आप भी इन समस्याओं से पीड़ित हैं, अगर आपके शरीर में भी ये कमजोरियां हैं तो आपको इनसे निजात पाने के लिए ज़्यादा पैसे खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको कोई घातक बीमारी नहीं है या आप अभी किसी घातक बीमारी से ठीक हुए हैं जिस कारण आपके शरीर में कमजोरी आ चुकी है, तो आप इस वीडियो में बताई जानकारी को अमल में लाएं और मात्र 15 से 30 दिनों में अपने शरीर को बलवान बनाएं। दोस्तों इसके ज़रिए आपके शरीर की हर तरह की कमजोरी दूर हो जाएगी। इसके लिए आपको कोई महंगी चीज़ या दवाई लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना है एक गिलास असली दूध। दोस्तों याद रखना, दूध असली ही होना चाहिए, फिर दूध चाहे गाय का हो या भैंस का, कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है। दोस्तों आप इस दूध में अपने टेस्ट के मुताबिक चीनी या काजू, बादाम, किशमिश, छुआरे, अखरोट कुछ भी डालकर इस दूध को उबाल लीजिए। दोस्तों आप इन सब के बिना भी दूध उबाल सकते हैं। अब दूध के उबलने के बाद आप इस दूध में आधे घंटे से एक घंटे के लिए कुछ केले काट कर डाल दीजिए और अच्छे से मिला दीजिए। दोस्तों अब आपका टॉनिक बिल्कुल तैयार है, आप इसे प्रसन्नतापूर्वक ग्रहण कीजिए। दोस्तों इस टॉनिक को बनाने के लिए आप अपनी भूख के मुताबिक केले व दूध की मात्रा कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। दोस्तों अब बात करते हैं इसको लेने की। तो दोस्तों आप इसका सेवन तभी करें जब आपको भूख हो। ये पूरा टॉनिक अच्छे से पचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब ये पचेगा तभी आपको लगेगा। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों अब हमें आज्ञा दीजिए।